Chanakya I A S academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे इकोनॉमिक्स के नोबेल पुरस्कार दो हज़ार बाईस के बारे में। इससे पहले अन्य कैटेगरीज पे जो पुरस्कार मिले हैं उसके बारे में हम वीडियो पहले ही बना चुके हैं। इकोनॉमिक्स के नोबेल पुरस्कार दो हज़ार बाईस की घोषणा कर दी गई है। इस बार यह पुरस्कार Ben S Bernanke, Douglas W Diamond और फिलिप एच Dybvig को दिया गया है। इन्हें यह पुरस्कार बैंकों और वित्तीय संगठनों पर शोध के लिए दिया गया है। यह पुरस्कार Alfred Nobel की स्मृति में दिया जाता है। Royal Swedish Academy of Sciences ने इस पुरस्कार की घोषणा की है। इसे सेवरिंग्स रिक्सबैंक पुरस्कार के नाम से भी जाना जाता है और इसे उन्नीस सौ उनसठ में पहली बार प्रदान किया गया था। Alfred Nobel की स्मृति में इकोनॉमिक्स में सेवरिंग्स रिक्सबैंक पुरस्कार उन्नीस सौ उनसठ और दो हज़ार बाईस के बीच बानवे पुरस्कार विजेताओं को चौवन बार प्रदान किया गया है। इकोनॉमिक्स के नोबेल पुरस्कार के बारे में अगर हम बात करें तो इकोनॉमिक्स के नोबेल पुरस्कार के बारे में Alfred Nobel की वसीयत में कोई जिक्र नहीं था। इसी वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में उनकी स्मृति में स्वीडिश केंद्रीय बैंक द्वारा शुरू किया गया था। रेनगार फ्रिंक्स और जॉन टीनबर्गेन को आर्थिक प्रक्रियाओं के विश्लेषण के लिए गतिशील मॉडल विकसित और लागू करने के लिए वर्ष उन्नीस सौ उनसठ का इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। सेवरिंग्स रिक्सबैंक पुरस्कार से जुड़े महत्वपूर्ण तथ्यों की अगर बात करें तो यह अवार्ड बानवे व्यक्तियों को उन्नीस सौ उनसठ से दो हज़ार बाईस के मध्य दिया जा चुका है। एलिनोर ऑस्ट्रॉम पहली महिला इकोनॉमिक्स को नोबेल पुरस्कार विजेता बनाया गया था। एलिनोर ऑस्ट्रॉम को वर्ष दो हज़ार नौ में पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। एस्टेर डुप्लो दो हज़ार उन्नीस में पुरस्कार से सम्मानित होने पर दूसरी महिला पुरस्कार विजेता बनी थी। आज तक सबसे कम उम्र की इकोनॉमिक्स नोबेल पुरस्कार विजेता एस्टेर डुफ्लो है, जो छियालीस वर्ष की थी जब उन्हें दो हज़ार उन्नीस में यह सम्मान दिया गया था। अब तक के सबसे कम उम्र के विजेता लियोनीद हर्विक्स हैं, जो नब्बे वर्ष के थे जब उन्हें वर्ष दो हज़ार सात में यह सम्मान दिया गया था। सेवरिंग रिंग्सबैक पुरस्कार या इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार अब तक पच्चीस बार केवल एक पुरस्कार विजेता को प्रदान किया गया है, यानी कि किसी सिंगल इंसान को दिया गया है। वर्ष दो हज़ार इक्कीस का इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार David Card, Joshua D Angrist और गुइडो इम्बेंस को संयुक्त रूप से दिया गया था।
अवार्ड का आधा हिस्सा डेविड कार्ड को दिया गया और आधा हिस्सा जोसुआ डी एंग्रिस्ट और गुइडो इम्बेंस को दिया गया था। डेविड कार्ड को यह पुरस्कार श्रम अर्थशास्त्र में उनके योगदान के लिए और अन्य दो विजेताओं को कारण संबंधों के विश्लेषण के लिए उनके पद्धतिगत योगदान के लिए दिया गया था। इसके साथ ही आज का हमारा ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.